ऐसे शब्द जो कि एक दूसरे के विपरीत अर्थ देते हैं विलोम शब्द कहलाते हैं। और आज हम हिंसा का विलोम शब्द के बारे में बड़े ही विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें ताकि हिंसा का विलोम शब्द पूरी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हिंसा का विलोम शब्द क्या होता है। दोस्तों, हिंसा का विलोम शब्द अहिंसा होता है। हिंसा का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, हिंसा का मतलब होता है मारकाट मचाना, जैसे कि आतंकवादी करते हैं, वे बेकसूर लोगों को मारते हैं, तो यह हिंसा होती है। दोस्तों, हिंसा इस दुनिया का पहला अंग है और सब प्रकार की जो समस्याएं पैदा होती है इसका कारण यह नेचर होता है। छोटे छोटे जीवों के अंदर हिंसा होती है और तब हम इंसानों के अंदर हिंसा कैसे नहीं हो सकती। अहिंसा का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, मन, कर्म और वचन से हिंसा ना करना ही अहिंसा है। दोस्तों, वैसे तो अहिंसा के अंदर रहना बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन असली बात यह है कि अहिंसा के अंदर रहा ही नहीं जाता। और खासकर आज के ज़माने में, आज का ज़माना ही कुछ इस प्रकार का हो चुका है कि जीवन को जीने के लिए हिंसा करनी ही पड़ती है। बहुत से लोग अहिंसा पर काम करते हैं, लेकिन उनको भी यह पता होना चाहिए कि कई बार हम लोगों से अनजाने के अंदर किसी जीव की हत्या हो जाती है तो वह भी हिंसा ही होती है। इस तरह से हिंसा का विलोम शब्द अहिंसा होता है, जो कि हमने जान लिया है। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा बताना न भूलें। इसके साथ ही ऐसे ही विलोम शब्द जानने के लिए चैनल के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना न भूलें।